वेल्कम बैक अब्रीवन वेल्कम टू सुबल सर्विसेश टड़ी यह टैस सीरीज यूप पीएस्सी पीसेश के लिए चल रही है इसमें हम 12th क्लास की हिस्ट्री की NCRT को कबर कर रहे हैं अगला टॉपिक है इसमें अठारवी सधीका भारत इस टॉपिक से जितने भी प्रश्ण मनते हैं उनको बनाएंगे यह सीरीज इंपोर्टन्ट है उन लोगों के लिए हैं जो NCRT की किताबों को नहीं पढ़ते हैं और खासकर BPSC के लिए, MPPSC के लिए और दूसरे स्टेट के PCS में भी GS काम करेगी UPSC सिवल से वा तक वाकिस टेस्रीज की प्लेलिस्ट बना रखिए वहाँ पर अप टेस्ट नमबर बन से लेकर जितने भी नए टेस्ट आएंगे वहाँ तक आप पहुंच सकते हो, पहला प्रस्ट है हाँ पर सिखो के संदर में नमलखी कत्नों पर विचार करेंगे सिख धर्म की सुरुबात गुरुनारक ने की थी, सिखो को लड़ाकु समुदाय के रूप में बदलने का काम गुरु हर गोबिंद ने सुरू किया, अपने आखरी गुरु गुरु गोबिंद सिंग के नेतरत में सिख एक राजनितिक और फोजी ताकत बने सिखो के कितने गुरु, गुरु दस की अधस इंपोर्टन्ट है, सबसे ज़्यादा जो प्रश्ण बने वो पहले से बने, पांच में से बने, नमें से बने, दस में से बने तो सिख धर्म की सुर्वात गुरु नानक ने की, हर गोबिंद ने सिखो को लड़ाको समधाय के रूप में बदलने का काम सुरू किया, और आखरी गुरु, गुरु गोबिंद सिंग, दसमें गुरु के नेतरत में सिख एक राजनितिक और फोजी सकती बने, तो सारे के सार सिख धर्म की सुरुबाद गुरु नानक देव ने पंद्रवी सताब्दी में की, यह पंजाब के जाट किसानों तो था अन्य छोटी जातियों में फैल गया, और वहीं लड़ाको समधाय के रूप में सिखो को बदलने का काम, गुरु गोबिंद सिंग ने आरंब किया, मग रंजेब की फोजों और पहाडी राजाओं के खिलाब, फोजी नहीं, दूसरा प्रशन है, अठारवी सदी के भारत के संबंद में दो कथन दिये हैं, हाँ पर कौन सा सही होगा, इस सदी में भारत का निर्यात उसके आयात से अधिक था, निर्यात यानि ले जाना और आयात यानि आना भारत में दूसरे देश से, इस सदी में भारत विज्ञान और प्रधोगी के मामले में यूरोप से काफी आगे था, अठारवी सदी में भारत विज्ञान प्रधोगी के मामले में यूरोप से आगे कैसे हो सकता है, गलत है, निर्यात यानि भारत से ले जाई क्रशी के उत्पादनों में कुल मिलाकर स्वावलंबी था इसलिए बड़े प्मानों पर विदेशी वस्त्मों का आयात नहीं करता था। दूसरी और भारत के और प्रशी उत्पादनों के लिए विदेशों में नियमित वाजार था। फलसुरूप भारत का नरियात आयात से अधिक था तो पहला वाला सा ही हो गया। दूसरा बाला गला थे क्योंकि भारते संस्कृति की मुखे कमजोरी विज्ञान के छेत्र में थी। अठारवी सदी के दौरान भारत पश्मी देशों से विज्ञानों प्रधकी के मामले में काफी पिछड़ा रहा था। और पिछले दो सो वर्सों से पश्मी योरोप में एक वैग्यानिक और आठिक क्रांती चल रही थी जिससे अविश्कारों और अनुसंधानों की बाड़ सी आ गई थी। दोनों के दोनों करेक्ट हैं सी है इसका अंसर तो अठारवी सदी में मसहूर पंजावी महाकाव वहीर रांजा की रचना वारिस ससा द्वरा की गई और इसी सदी के दौरान साह अब्दुल लतीफ ने अपना परशिद कविता संग रहे रिसालों रचना हिंदी साहित्य के सदी ये सदी विशाल उपलब्दियों की अवधी थी सचल और सीमा इस सतावधी के अन्यमहान सिंधी कवी थे सचल और सामी अन्यमहान सिंधी कवी थे Q4 पर आज़े 18 सदी के साहित्यक जीवन के संदर में कौन सा कथन इसमें गलत है केरल के महान कवी कुंचन नंबियार इसी समय हुए और इस सदी में उर्दु भास्टा का परशार और उर्दु कविता का जोड़दार विकास हुआ तमिल में सित्तर कावी की सुरुवात इसी सदी में हुई केरल के महान गीतकार दयाराम ने भी इसी सदी में अपनी रचनाएं लिखी देखे जो दयाराम थे वो गुजरात के महान गीतकार थे तो गलत है यहां पर डी वाला स्टिट्मेंट तो अठारवी सदी में ही मल्यालयम साहित में पुनर जीवन देखा गया और यह है विसेश का त्रावन को और शाष को मारतंत बड़मा और राजा बड़मा के संरक्षन में हुआ केरल का एक महान कवी कुंचन नम्बियार इसी समय हुआ जिसने आम बोलचाल की भाषा में जनप्रिय कविता लिखी और अठारवी सदी के केरल में कथाकली साहित कौमानाटक और नरत का भी पूर्ण विकास हुआ इसी सदी के साहितिक जीवन का लेखने पहलू था उर्दू भाषा का परसार और उर्दू कवीता का जोड़दार विकास तायू मानवर तमिल में सित्तर कावी का एक उतकरष्ट परवर्टक था तमिल में सित्तर कावी की सुरुबात इसी सदी में हुई तो पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा भी साही हो गया, चौथा गलते क्योंकि इस सदी के महान कभियों में एक दयाराम ने इस सदी के उत्रार्ध में अपनी रश्नाएं लिखी, ये गुजरात के थे, ना कि केरल के पूरी सदी में लड़कियों की सिक्षा पर विशेश रूप से ध्यान दिया गया, और इस समय भारत की दो बड़ी सामजिक कुरीतियां थी, सती प्रथा और विद्वा, विद्वाओं की खराब अवस्था पूरी सदी में लड़कियों की सिक्षा पर विशेश रूप से ध्यान दिया गया, तो होई नहीं सकता ठीक है, ये तो गलत है, ये ही आंसर है वगि बाल विवा का प्रशन सामनेता पूरे देश में था, सती प्रथा सामनेता दक्षन भारत में प्रशलित नहीं थी, ठीक है, उत्तर भारत में थी, दो बड़ी सामजिक कुरूतियां थी, विद्वाओं की खराब अवस्था और सती प्रथा तो दूसरा गलत है, देखे, पूरे भारत में अठारवी सदी के दोरान, अठारवी सदी को देखने से पता चलता है कि बाल विवा प्रथा पूरे देश में प्रशलित थी, लड़कियों की सिक्षा पर ध्यान नहीं दिया गया गलत है, दूसरा बाला स्टेट्मेंट, लड तर राजपूताना बंगाल तथा उत्री भारत के अनेहसों में प्रशलन था, दक्षन भारत में इसका प्रशलन नहीं था, तो वाला भी स्टेट्मेंट सही है, ठीक है, मराठो ने इसे बढ़ाबा नहीं दिया सदी पूर्था को, पूर्शन नुम्बर शिक्स पर आजे, नमलिकित मैं से, सरंजामी प्रथा किस से संबंदित है, सरंजामी प्रथा, सरंजामी प्रथा है, मराठा भूरा जस्व से, भी है इसका अंसर, तो मराठा काल में सरंजामी प्रथा भूरा जस्व से संबंदित थी, इस काल में मराठा जागिरदारों को सरंजामी भूमी उन के निर्वहन के लिए दी जाती थी important रियाद रखेगा मराठा राजस्व विवस्था के संदर में दो कतने हैं अबर चौथ जो है मराठा आकर्मनों से बचने के बदले में बसूला जाने वाला शुल्क था और सरदेश मुखी मुखिता मराठा साशित राजयों से वसूला जाने वाला वूराजस्व था कौन सा सही है इसमें चौथ मराठा आकर्मनों से बचने के बदले में वसूला जाने वाला शुल्क था ठीक है और ये सरदेश मुखी जो है वो ये इस चौथ के उपर ही अडिशनल था तो गलत है दूसरा वाला स्टेट्मेंट के वर पहला वाला सही है तो सामने ता चौथ जो है वो मुगल सत्ता के प्रती निष्ठा रखने वाले राजयों से मराठा अकर्मनों ना करने के बदले बसूल जाने वाला कर था इसकी मात्रा आयका एक चौथाई थी और सरदेश मुखी चौथ पर लगने वाला एडिशनल टैक्स था इसकी मात्रा एक वोटे दस थी और इन करों को सिवाजी द्वारा सुरू किया गया था यह नाम याद रखिएगा चौथ और सरदेश मुखी कुछ नहीं सुरू किया एबी सीडी चार विकल बना कर पूछेगा सिवाजी ने कोश्यन नमबर आठ पर आजएए नमने कि तुमें से कौन सा सईसो में लेता है पर्थम आंगल मराठायोद दुत्य आंगल मराठायोद पर्थम आंगल मराठायोद समाप्त हो गया सालवाई की संदी के द्वारा और दुत्य आंगल मराठायोद समाप्त हो गया देव गाउ के दोरा गलति दोनों के दुनूं का था फीlast एट रे हीज का अंजर है तो पड़िधा मात आंगल माराथाईद 1772 में सालवाई की संदी के दोरा देवगाओं की संदी के दोरा दूत्य आंगल माराथायूद 1803-1805 में Prin sweets अंगल का मतलब हैं tua अंग्रेज और और मराठो के वीच युद्ध तृतिया अंगल मराठा युद्ध का समय अठारे सो सोले से अठारे सो निस के बाद अंग्रेज द्वरा पेश्वा का वनसानुगत पद जो है स्वाप्त कर दिया गया और पर्थम युद्ध में अंग्रेज पराजित हुए जबकि अन्य दो य पानिपत की तीसरे में अंग्रेज जीत गए पानिपत की तीसी लड़ाई के परणाम सरूप निम्रिकत में से कौन सी घटनाए घटी माराठो की राजनितिक प्रतिष्ठा को बड़ा धक्का लगा अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल और दक्षिन भारत में अ अफगानों का पंजाब में पून्गता अधिकार हो गया घटे अ तर्ड विट्र पानिपत पहला से दूसरा से यह तीसरा गलत क्वा पंजाब के मूंदा अधिकार नहीं हुए तो 1761 में हुई थी पानीपत की तीसी रडाई यही इंपोर्टन्ट है अपने आप में इसको पढ़ लिजेगा एस्मिनेशन को अब यह प्रश्ण ऐसे पूछ ले तो पानीपत का तीसरे विद्ध निम्ले के दमाई से किनके मध्य हुआ था मराठा और अफगानों के बीच ठीक है आपसन नमबर भी है इसका अंसर अफगान कौन एहमद साबदाली तो पानीपत का तीसरे विद्ध हुआ था 14 जन्बरी सत्र सिक्सट को मराठो और अफगान साशक एहमद साबदाली के बीच कौन जीता मराठे जीत गए सारी मराठे हार गए अफगान जीत गए कौशन नमबर 11 पर आजए इनमरीखित कतनों पर विचार करेंगे तीन कतने आपर कौन साइस में सही होगा बाजी राप पर्थम को सिवाजी के बाद गुरुल्ला युद्ध का सबसे बड़ा प्रतिपादक कहा गया बाजी राप पर्थम के समय दक्कन के प्रांत भी चौथ और सरदेश मुखी कर मराठो को देते थे बाजी राप पर्थम ने पुर्टगालियों के पश्मी तटके इलाकों को भी अपने कबजे में कर लिया था पहला से यह दूसरा से यह तीसरा वाला गलत है क्योंकि पश्मी तटके इलाके जो हैं वो पुर्टगालियों के पास ही रहे थे तीसरा वाला से यह तो पहला वाला करेक्ट है दूसरा वाला भी करेक्ट है तीसरा वाला इन करेक्ट है क्योंकि बाजी राव के पुर्तगालियों के खिलाब भी अभियान आरंब किया अंत में सिलहट और बसाई पर कपजा कर लिया गया मगर पश्मी तटपर पुर्तगालियों का अपने इलाकों पर कपजा बना रहा तो तीसरा बला का लगता है एक उच्ण नूबर बारह पराजरी ओररणजेव कंगरहा नमलिघित में Сे कहां हिस्सत है महराश्ट में है, यानि ए consistent माहराश्ट में है यानि भूं य वह कि तो औरणजेव का मकबरहा है कुल्दाबाद में यानि महराश्ट में एत्माद दौला का मकबरहा आगरा में सेखसलीम चिस्ती का मकबरा फत्यपुर्सीकरी अब्दुलरहीम खान खाना का मकबरा है दिल्ली यह मैच बैच करने के लिए पूछता इंपोर्टन्ट है रणजीत सिंग के संदर में इनमलेकित में से कौन सा कथन गलत है यानि incorrect statement कौन सा होगा इन तीन में से अगर सिंग द्वारा साशित पंजाव एक सिख राज था रणजीत सिंग द्वारा साशित पंजाव एक सिख राज नहीं था गलत है यहाँ पर सी वाला statement यह पहला सही है दूसरा सही है तो इनकरेक्ट कौन सा होगया सी वाला देखे रणजीत सिंग धर्म के मामले में सहनशील और उदारबादी थे वेना केवल सिख बलकी मुसल्मान संतों को भी आदर समान और सनक्षन देते थे धर्म पराणे सिख होते हुए भी यह कहा जाता है कि वे अपने सिहासन से उतर कर मुशल्मान फकीरों के पैर की धूल जो है अपनी लंबी सफेद दाड़ी से जाड़ते थे वस्तुते किसी भी दरश्टी से रणजीत सिंग द्वारा साशित पंजाब एक सिख राज नहीं था तो गरत चोथा वाला मतलब सी वाला देखे जब अठारे सनों में अंग्रेजों ने रणजीत सिंग को सतलज नदी पार करने से मना कर दिया और नदी के पूरव के सिख राज्यों को अपने संरक्षन में ले लिया तब उन्होंने चुपी साथ ली क्योंकि उन्होंने महसूस किया कि उनके पास अंग्रेजों से मकावला करने की सकती नहीं है इस प्रकार उन्होंने अपने राज्य को अंग्रेजों के अतिकरों से बचा लिया मगर वह विदेशी खत्रों को हटा नहीं सके तथा उस खत्रे को अपने उत्राधिकारियों के लिए छोड़ दिया प्रश्चन नमबर 14 पर आजिये महरारजा रनजीत सिंग के संदर में एक और सवाल है हाँ पर तीन कथने कौन सा सही होगा इसमें इन्होंने सतलज नदी के पश्चिम के सभी सिख प्रधानों को अपने अधीन कर पंजाब में अपना राज कायम किया इन्होंने जीते हुए छेत्रों में मुगल भूराजस व्यवस्था के स्थान पर एक नई व्यवस्था आरंभ की इनकी फौज में केवल सिख लोग ही सामिल थे यह तो गलत है उपर की एक्स्प्रेशन से पढ़कर पतश लेगा यह भी करेते हैं कोई नई वस्था सामिल नहीं कि इन्होंने हाँ पहला वाला सही है केवल यह है इसका आंसर तो केवल पहला वाला कथन सत्य है दूसरा वाला असत्य है और तीसरा वाला भी असत्य है इनको पढ़ सकते हो आप एक्स्प्रेशन से बहुत बड़ी हो जाएगे बना है चलिए कोश्चन नंबर पंद्रा पर आजएए और अंजेब की मृत्तियों के बाद मुगल साशकों के गद्धी पर बैठने का सही काला नुकरम कौन सा है और अंजेब मर गया उसके बाद बहादुर्सा पर्थम उसके बाद आ जाई है जहांदार्शा उसके बाद फरुक सिया फिर सहाल अम्दुत्य एह है इसका अंसर है तो और अंजेब की मृत्यों के बाद उसके तीनों बेटों के वीज गद्धी के लिए संगर्स हुआ जिसमें 65 वर्षी है बहादुर्सा विजही रहा उसने 707 से 7012 की अवधी तक शाशन किया बहादुर्सा की मुरत्यू के बाद उसके बेटे जहांदार्शा ने ततकाले इन सक्तिसाली अमीर जुलफिकार खां की सहयता से गद कीला बात्सा है जहादार्शा को पराश्त करके उसका भतीजा फरुक्सियार गद्धी पर बैठा सेयत बंदुओं ने फरुक्सियार की सत्ता पाने में साहिता की थी और बाद में उन्होंने उसकी हत्या कर दी अठारे वर्षी मुहमद सा को गद्धी पर बैठा दिया और कुश्चन नमबर 16 पर आजिए सूची एक को सूची दो के साथ सुमलित कीजिए नीचे देगे कूट का परियोग करके सही उतर का चुनाब कीजिए सूची एक में छेत्र उनके साशक त्राबन कोर राज आमेर जाट राज रुहेल खंड बताइए राजा मारतंड बर्मा से कौन मिलेगा जैस सिंग से कौन मिलेगा सूरज मल से कौन अली मुहम्मद खां से कौन त्राबन को राज, राजा मार्तंड बर्म, आमेर, जैसिंग, जाड, राज, सूरजमल, रुहेल, खंड, अली वर्ड दिखा तो यह तो 1, 2, 3, 4 हो गया यह है इसका अंसर तो 1, 2, 3, 4 यह explanation है इसको पढ़नी है आपको question number 17 पर आज़ोई है, समय के साथ बदलने की उसकी इच्छा नमलिकित कत्नों पर विज़ाद करेंगे दो कत्ने यहाँ पर, यह जो चीजे लिखी होई हैं इनमेंसे किसे एक के बारे में हैं वो बताना है समय के साथ बदलने की उसकी इच्छा के प्रतीक थे एक नए कलेंडर को लागू करना, कुमा सिक्का ढ़लाई की नई प्रणाली काम में लाना तथा मापतौल के नए प्रमानों को अपनाना उसकी एक अत्यांत प्रिय उक्ती थी कि एक सेर की तरह एक दिन जीना बहतर है लेकिन भेड की तरह जिन्दगी जीना अच्छा नहीं है वो प्रोक्त कथन नमरी के तमयसे किस साशक से संबंद लेता है बताये कौन है यह टीपु सुलतान है, अलि बर्दी खाए है, हैदर अली है, साधत खाए इस से पहस जाना जा सकता है कई बार एक्जाम से पूछे किए ये लाइन एक सेर की तरह एक दिन जीने से बहतर है एक सेर की तरह एक दिन जीना बहतर है भेड़ी की तरह लंबी जिंद्गी जीने से हैदर अली है या कौन है ये टीपो सुल्तान है तो उपरियोग दोनों ही विशेस्ता हैं टीपू सुल्तान के विशे में है अत्यवे समय के साथ चलने वाला बहादूर और निर्भीक साशक था टीपू के विशे में कुछ अन्यवाते निम्लिखित हैं उसे फ्रांसी सी क्रांती में गहरी दिल्चस्वी थी उसने स्री रंग पत्नम में सतंतरता अवरक्ष लगाया और जैकोविन कलव का सदस्य भी बना वो और उसने 1796 के बाद एक आधनिक नौसेना खड़ी करने की कोशिस भी की उसके समय मैसूर का साशक मैसूर का किसान विटेश साशित राज मदराज के किसान की तुलना में बहुत अधिक संपन और खुशाल था और अंतिम आंगल मैसूर युद जोहता 1799 में वह स्रीरंग पत्नम के द्वारा द्वार पर लड़ता हुआ मारा गया अब अठारवा प्रशन हैदर अली के बारे में हैदर अली असिक्षित था एक कुसल प्रशाशक था उसने फ्रांसी सियों की सहायता से एक आधनेक सास्त्रागार इसंथापित किया अजय को अलग से प्रशन बन सकता इस सकता है सद्रौ एक और इस्ट्रा गार्स थाफिट किया है पराजित किए अगल मैसुर युद्द में उसने अंग्रेजों को बुरी तरह भाजित Q देखें दूसरे आंगल मैसुर यूदि में वो अंग्रे जों से मारा गया गलत तीसरा वाला श्ट्म पहला से ये दूसरा से ये तीसरा से ये तो 123 भी है इस कंसर तो दक्षिन भारत में हैदराबाद के पास हैदर अली के अधीन मैसुर का उद्य हुआ हैदर अली पढ़ा लि सिसी विसे सग्यो की मदद ली उसने 1769 में अंग्रेजी फोजों को बार बार हराया और मदरास के पास तक पहुँच गया परनतु दुत्य आंगल मैसूर युद्धे के दोरान 1782 में वो मारा गया उसके इस्थान पर उसका बेटा टीपू गदी पर बैठा मुगल सामराज के पतन के समय अवद के स्वायत राज़ का संस्थापक नमले के दमें से कौन था सफदर जंग, अली बर्दी खाँ, साधत खाँ, सुजाओ दोला मुगल सामराज के पतन के समय अवध के स्वायत राज का संस्थापक सादत खां बुरहान उन मुल्क था ये पूरा नाम है इसके बाद उसकी जगा उसके भतीजे सफदर जंग ने ली और सफदर जंग के बाद सुजाओ दौलावद का नवाब बना और अली वर्दी खां बंगाल का नवाब था बीस्वा प्रश्ण है मुगल कालीन तकावी रण के संदर में निम्लिकत में से कौन सा कथन सही है तकावी रण मुगल काल का क्या है खेती के विस्ताव बहतरी के लिए राज की और से दिया जाता था ब्यापार को बढ़ावा देने से संबन लिते है सेना के सुद्रिक रण से संबन लिते है या युद्ध की इस्थती में राज द्वरा साहुकारों से लिया गया रण था क्या था तकावी तकावी ब्यापार से संबन लित नहीं है खेती के विस्तार वेहतरी के लिए राज की और से दिया जाने वाला रिण है इसमें गरीब खेती हरों को अकाल, कौमा सूखे, वेबाड जैसी विप्रीत परिस्तियों से उबरने में सहायता मिलती थी साथ ही यह है, उन्हें समय पर भूरा जस्व देने के लिए समर्थ बराने का राज का एक प्रियास भी था कॉश्चन नमबर 21 पर आजिए, बंगाल के नवाबों का सही काला नुकरम नमलिकित में से कौन सा है सबसे पहले तो मुर्सीत कुली खाई आएगा, अली वर्दी खाँ मुर्सीत कुली खाँ के बाद का है मुर्सीत कुली खां की मुरतियों के बाद उसके दामाद सुजाउद दीन ने बंगाल पर 1749 में साशन किया 1749 तक साशन किया और उसकी जगह पर उसका वेटा सर्फराज खां आया जिसे उसी साल गदी से हटा कर अली वर्दी खां नवाब बन गया सिराज दोला अली वर्दी खां का उत्राधिकारी था तो सबसे पहले मुर्शीत कुली खां सुजाउद दीन अली वर्दी खां फिर उसके बाद सिराज दोला है घरभाद की स्ठापना किस ने की थी? है अब सर अबowaniaड़ी है इसका अंसर तो निजाम अलमुल्क आसफ जाने 1724 में है ङज़राबाद राजे की स्ठापना की उसको दक्कन के वाइसराय काई खिताब राप्त हुआ था उसको किसको निजाम अलमुल्क आसफ जहां को 23 वा प्रश्ण है नम्रिकित में से कौन मुगल सामराज का अंतिम बादसा था तो बहादुर सा जफर या बहादुर सा दुत्य आपसर नूमबर भी है इस का अंसर बहादुर सा दुत्य या जफर अंतिम मुगल समराट था इसके पिता का नाम था अकबर सहादुद्याय समय भी देख लिजेगा नम्री के तुमें से कौन सा कथन कलत है एहमाद सावदाली नादरशा के सबसे काविल सेनापतियों में से एक था उसने 1761 में मराठो को पानीपत की तीसी लड़ाई में हराया और अवदाली ने मुगल सामराज में कई बार लूट पार्ट की अपरोक्त में से कोई नहीं मतलब कोई कौन सा इंकरेक्ट पूछ रहा है अगर ये तीनों सही होंगे तो आंसर डी होगा बिल्कुल ये तीनों सही है इसलिए आंसर इसका डी है तो एहमाद साब जाली नादिर शाह के सबसे काविल सेनापतियों में से एक था उसने मुगल सामराज में खासकर दिल्ली मतुरा में कई बार लूट पार्ट की उसने अपने स्वामी के मरने के बाद अफगानिस्तान पर अपनी सत्ता कायम करने में सफलता प्राप्त कर ली थी उसने 1761 में मराठो को पानी पत्की 30 लड़ाई में हराया पानी पत्की कितनी लड़ाईया हूए तीन लड़ाईया और इस हार से मराठो की इस महत्वा कांशा को बड़ा धखका लगा कि वे मुगल वादसा पर नेंतरन रखेंगे और देज पर आधिवत्ते कायम करेंगे सहालम दुत्ति के संदर में दो कथनें यहां पर कौन सा सही होगा इसमें देखे इसे अपने वजीर से जान का खत्रा था इसकारण अपने साशन के आरंभिक वर्षों में यह राजधानी से दूर ही रहा इसे वक्सर के लड़ाई के बाद कंपनी का पैंशन याफ्ता वनकर इलाहबाद में रहना पड़ा बिल्कुल यह करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इस कांसर उपरोग दोनों के दोनों कथन स्टे हैं यह एक्स्पिनेशन को पढ़ सकते हैं आप कॉश्चन नमबर 26 पराज़े नादिर्शा के आकर्मण के संदर में नमलिक तमसे कौन सा कथन गलत है नादिर्शा भारत के प्रती यहां के अपार धन के कारण अकर्शित हुआ था क्या मुगल फोजों से उसका मुकाबला करनाल में हुआ था क्या भारत में लूट से प्रातु धन के कारण उसने अपने राज यानि इरान में तीन सालों तक कोई कर नहीं लगाया था क्या, उसने साज अहां के रत्न जडित मयूर सिहासन यानि तख्ते ताउसको नौश्ट कर दिया था क्या, और प्रसिद कोहिनूर हीरा अपने साथ ले गया मदीरा का सेबन करता ठा ठीक है mungkin इन्हीं सब्चीजों का फायता उठा गया नादिर्शा मययूर सिहांसन उसने तोड़ा नहीं तक्त्यत्यत्यास भी अपने साथ ले गया वह और साथ ले गया अछी नसल के घोड़े भी तो पहला सही है दूसरा सही है तीसरा भी सही है यह चो तो उसी पर आ जाई है चोथी पाई लाइन पर देखिए वह प्रुषिद कोहिनूर हिरात था साजहां का रत्न जड़ित मयूर सिहासन यह नहीं थकते ताउस भी साथ ले गया था तोड़ा नहीं था उसने नादिर्शाने मुहम्मद सा को सिंदू नदी के पश्चिम के सामरा इजारेदार कौन है इजारेदार किस से संबन्नित है लगान वसूलने वाला ठेकेदार है क्या राजस होते करने वाला धिकारी है क्या रिण का लेखा लोज्योका करने वाला धिकारी या भूमी का सिमांकर करने वाला धिकारी कौन है इजारेदार लगान वसूलने वाला ठ करार किया जाता था इस विवस्था को इजारेदारी कहते हैं इसमें निश्चित दरपर भूराजस वसूल ने वसूल करने के बतले साशक इजारेदारों इजारेदारों या नि मतलब लगान के ठेकेदारों और विचोलियों के साथ यह करार करते थे कि वे साशक को एक निश् छोड़ दिया जाता था इससे किसानों का उत्पीणन बढ़ा हाला कि मुगलो द्वारा इस विवस्था को नापसंद किया गया फिर भी जहादार शा के काल में इसे बढ़ावा दिया गया 28वा पश़्ण है मुगल सासक जहादार शा के संतर में तीन कथने कौन सा सही होगा पहादार शाह ने ततकालीन सबसे 37 आशक जुलफिकार खाँ की सहायता से गद्दि प्राप्त की थी। जहादार शाह की समय जुलफिकार खाँ बजीर बना। को बचाने के लिए अनेक कदम उठाए उसने और इसी क्रम में घ्रनित जजिया को समाप्त कर दिया गया और आमेर के जैसिंग को मिर्जा राजा सवाई की पद्वी दी गई और उन्हें मालवा का सुविदार बना दिया गया नादर्शा का आकर्माण नम्लिकित में से किस मुगल वात्सा के समय हुआ तो रंगीला वात्सा मोहमद सा रंगीला देखे नादर्शा का कर्मान 1749 में हुआ, मुहम्मद सा के समय हुआ और मुहम्मद सा प्रशाशन के प्रती उदाशीन था, मदिरा और सुंदरी के प्रती अत्यधे गुरूची रखता था जिस करण लोग उसे रंगीला कहते थे, रंगीला वात्सा उसके साशनकाल में हिजडो, तो था महिलाओं के वर्ग का प्रहुत्व हो गया था मयूर सिहासन पर बैठने वाला वो अंतिम साशक था, दिल्ली का ठीक है, लुटवादिया उसने तक्ते ताउस और कोहिनुर ही रहा चलिए, तो लास्ट प्रस्षन था ये अंतिम तो इस टॉपिक से निकलते हैं, 29 प्रस्षन, important है ये, exams में बनेंगे, सीधे-सीधे नहीं बनेंगे, तो explanation से बनेंगे इन सभी test किया, full test PDF series प्राप्त कर सकते हैं, one time payment of 499, several services study को subscribe करेगा, धन्य बाद, हर दिन practice करते रहिएगा